विटामिन सी हमारे शरीर का बहुत ही आवश्यक पोषक तत्व है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ विटामिन सी की कमी होने पर दिखने वाले कुछ प्रमुख 10 लक्षणों के बारे में। विटामिन सी की कमी होने पर दिखने वाले लक्षणों में सबसे पहला लक्षण है रफ स्किन, यानी कि खुरदुरी त्वचा। विटामिन सी हमारे शरीर में कोलेजन प्रोडक्शन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कोलेजन एक ऐसा प्रोटीन है जो कनेक्टिव टिश्यूज़ में पाया जाता है, जैसे कि त्वचा, बाल, हड्डियाँ, ब्लड वेसल्स आदि कनेक्टिव टिश्यूज से ही बने हैं। इसलिए जब विटामिन सी की कमी होती है तो इसका प्रभाव आपकी त्वचा, बालों और हड्डियों पर दिखता है। जब शरीर में विटामिन सी की कमी होती है तो स्किन यानी त्वचा में किरेटोसिस पाइलेरिस नामक कंडीशन डेवलप हो जाती है, जिसे चिकन स्किन के नाम से जाना जाता है। इस कंडीशन में जो त्वचा है वह पंपी यानी कि खुरदुरी और दानेदार हो जाती है, बिल्कुल मुर्गियों की त्वचा की तरह। खासकर यह जांघों और ऊपरी बाहों में देखने को मिलती है। जब तीन से पाँच महीने तक पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी शरीर को नहीं मिल पाता है, तब किरेटोसिस पाइलोरिस की कंडीशन दिखाई देती है। विटामिन सी की कमी का दूसरा लक्षण है corkscrew shaped body hairs. Vitamin C की कमी से बाल मुड़े हुए या कुंडलित आकार के भी हो सकते हैं। क्रॉक्सक्रू आकार के बाल विटामिन सी की कमी के बहुत महत्वपूर्ण संकेत हैं, पर अक्सर यह स्पष्ट नहीं हो पाता क्योंकि इस आकार के बाल अक्सर टूटकर गिर जाते हैं। बालों की संरचना में यह असामान्य परिवर्तन अक्सर विटामिन सी की पर्याप्त मात्रा का सेवन करने से ठीक हो जाते हैं, लगभग एक महीने के भीतर। विटामिन सी की कमी का तीसरा प्रमुख लक्षण है ब्राइट रेड हेयर फॉलिकल्स। त्वचा की सतह पर बालों के रोम में कई छोटी ब्लड वेसल्स होती है जो बालों के लिए ब्लड और न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्वों की आपूर्ति करती है। जब विटामिन सी की कमी होती है तो ये छोटी ब्लड वेसल्स बहुत नाजुक हो जाती है और आसानी से टूट जाती है, जिससे बालों के रोम यानी फॉलिकल्स के आसपास छोटे चमकीले लाल धब्बे दिखाई देने लगते हैं। यह कंडीशन पेरीफॉलिकुलर हेमरेज के नाम से जानी जाती है। यह सीवियर विटामिन सी डिफिशिएंसी का एक महत्वपूर्ण संकेत है। विटामिन सी सप्लीमेंट्स लेने से यह समस्या दो हफ्तों में ठीक हो सकती है। विटामिन सी की कमी का चौथा लक्षण है spoon shaped finger nails with red spot और लाइंस। चम्मच के आकार के नाखून जिसमें लाल धब्बे या लाल लाइन दिखाई देती है, यह लक्षण आमतौर पर आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया से जुड़े लोगों में दिखाई देती है, पर यह लक्षण विटामिन सी की कमी से भी जुड़ा है और यह समस्या स्प्लिंटर हेमरेज के नाम से भी जाना जाता है। विटामिन सी की कमी का पांचवा लक्षण है ड्राई डैमेज स्किन। एक स्वस्थ त्वचा में बहुत अधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, खासकर एपिडर्मिस यानी स्किन की आउटर लेयर में। विटामिन सी हमारे स्किन या त्वचा को ऑक्सीडेटिव डैमेज से बचाता है, जो कि अक्सर सनबर्न या पॉल्यूटेंट्स लाइक सिगरेट स्मोक के कारण हो सकता है। विटामिन सी कोलेजन प्रोडक्शन को बढ़ाता है, जो त्वचा को कोमल और यूथफुल दिखने में मदद करता है। पर्याप्त विटामिन सी इंटेक से स्किन क्वालिटी बेहतर होती है। विटामिन सी की कमी के कारण त्वचा रूखी और झुर्रीदार हो सकती है। वैसे ड्राई एंड डैमेज्ड स्किन जैसे लक्षण कई दूसरे कारणों के कारण भी या दूसरे कंडीशंस के कारण भी दिखाई देते हैं। विटामिन सी की कमी का छठवां लक्षण है इजी ब्रूजिंग। विटामिन सी की कमी से ब्लड वेसल्स यानी रक्त वाहिकाएं कमजोर हो जाती है, जिससे चोट लगना आसान हो जाता है। यह अक्सर विटामिन सी की कमी के पहले स्पष्ट लक्षणों में से एक है। विटामिन सी की कमी का सातवां लक्षण है slowly healing wounds. Vitamin C deficiency होने पर कोलेजन प्रोडक्शन डिक्रीज हो जाता है, जिससे टिश्यू फॉर्मेशन जल्दी नहीं हो पाता है और घाव धीरे धीरे ठीक होता है। यह विटामिन सी की कमी का एक एडवांस संकेत है, अर्थात जब कई महीनों तक आपको विटामिन सी डिफिशिएंसी हो तो यह लक्षण दिखाई देते हैं, यानी कि शुरुआती अवस्था में आपको अन्य लक्षण पहले दिखाई देंगे। विटामिन सी की कमी का आठवां लक्षण है painful swollen joints. Vitamin C की कमी होने पर अक्सर सीवियर जॉइंट पेन होता है, यानी जोड़ों में दर्द होता है। कई सीवियर केसेस में जॉइंट के अंदर ब्लीडिंग होने के कारण पेनफुल स्वेलिंग हो सकती है। विटामिन सी डिफिशिएंसी का नौवां लक्षण है वीक बोन्स। विटामिन सी हड्डियों के निर्माण के लिए बहुत आवश्यक होता है, इसलिए विटामिन सी की कमी होने पर हड्डियों के कमजोर और भंगुर होने जैसे लक्षण दिखाई दे सकते हैं। विटामिन सी की कमी का दसवां लक्षण है ब्लीडिंग गम्स और टूथ लॉस। लाल सूजे हुए मसूड़ों से खून बहना विटामिन सी की कमी का एक और सामान्य संकेत है। पर्याप्त विटामिन सी के बिना गम टिश्यूज कमजोर हो जाते हैं और उनमें सूजन होती है तथा आसपास उपस्थित ब्लड वेसल्स से अधिक आसानी से खून बहता है। सीवियर विटामिन सी डिफिशिएंसी के केस में मसूड़े बैंगनी रंग के और सड़े हुए दिखाई देने लगते हैं। आखिरकार अनहेल्थी मसूड़ों और कमजोर डेंटिन की वजह से दांत गिरने लगते हैं, यानी टूथ लॉस होने लगता है। इन लक्षणों के अलावा विटामिन सी की कमी होने पर शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र यानी इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है। पुअर इम्यूनिटी के कारण इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। विटामिन सी की कमी होने पर आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया का खतरा बढ़ जाता है। थकान होना, खराब मूड, ये विटामिन सी की कमी के कुछ आम लक्षण हैं जिसे पर्याप्त विटामिन सी इंटेक से ठीक किया जा सकता है। जैसे आप बहुत ज़्यादा जब थके होते हैं तो नींबू पानी पीने से आपको अच्छा महसूस होता है। तो इस तरह से ये विटामिन सी की कमी के कुछ दस प्रमुख लक्षण थे जिन्हें आपको ध्यान में रखना चाहिए। और अगर आपको इसी तरह की और वीडियोस चाहिए स्वास्थ्य और मेडिसिन से संबंधित तो सब्सक्राइब करिए UG pharma guide चैनल को and don't forget to press the bell icon to get the latest updates of our videos. स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद।